वंस अगेन वेलकम बेक टू नेपाल तू कलकता रोड ट्रिप्स अगर आप मेरे पिछले ब्लॉक नहीं देखे हैं नेपाल तू कलकता रोड ट्रिप्स तो आप मेरे पिछले ब्लॉक देख सकते हैं मैं प्लेलिस्ट और डिस्क्रिप्शन में डाल दूगा तो मैं पिछली ब बारे में कुछ बताता हूं, तो हम लोग खुल जा, सिम सिम, अरे बाइ, गेट ने खुल जा, सिम सिम, खुल गया, तो ये आप जो देख रहे हैं, ये होल है, हम लोग यहां बैठ सकते हैं, तो ये आप जो देख रहे हैं, ये बालकोनिक है, यहां से काफी अच्छा अच्छा मैं नरे सकती है चोटा इसपे से फिर वी काफी है सकती है तो आप देख पा रहे हैं कि मटी कि घर्ला लखिए हुई इससे हम लोग पानी पीते हैं ओर हम लोग अभी डाल छाए हैं तो आप यह चो दिख रहे हैं ये bathroom है, काफी अच्छा bathroom है और इसके बाद्टू भी अच्छा room है ये एक room है, जिसमें हम लोग सोते थे सोते थे और साइड में भी एक room है ये भी काफी अच्छा room है दो window हने के कारेशने काफी बाहर का सीन देखने में भी अच्छा लगता था और हावा भी काफी अच्छा था तो आप देख सकते हैं कितनी बड़ी-बड़ी बिल्लिंग सब है दाल जलाई दियो तो दाल बुरी तरीक्या से जल चुका है हम लोगभा हम लोगे साब कर रहा है लगबन लोगफ चार घंटा अइसे छोड़तीय थे खिसे बजेगा तो हम smiling बट को नाई बज़ा तो दाल पूरा तरीका से जल चुका है तो प REAL चुका है तो जाए देख रहा है कि ताल जल चुकिया तो इसको अब साप किया जारहा इसके बाद भुजिया फ्राइब हो रहा है तो हम लोग फिर से दाल बनाने वाले हैं तो नया दाल रेली हो चुका है बाई नया कुक होने के कारण नाल बन रही है तो दाल बन रही है काफी मज़ा आ रहा है खुद सब खाना पकार घाने में यह चीज फॉस्ट टाइम कर रहे हैं और खुद से खा रहे हैं तो भुजिया काफी टेस्टिक बनी है हम लोब हिंदी को काड के आलो को काड के इसके बाद हम लोब के लगता में आपके काफी मस्ती हो रहा है नए नी जगह जाने वाले हैं और आप सभी को दिखाने वाले हैं